कंगी घुमा के उल्टा ठोपी टिका के गॉगल लगा के अपना कॉलर चड़ा के सचदच के घर से तका तक निकले का स्टाइल में रहे देगा इस वीडियो को देखने में गारेंटी लेता हूं आपकी हाइठ शो लंबी शो नहीं वाले हो प्लस उसकी साथ आप ट्रेक्टिब भी देखने वाले हो मुझे Twilight सेक्शन में इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपकी हाइट छोटी है न तो मैं आपको ऐसा सेक्सी बना दूगा ना आप थेंक्यू बोलने वाले हो तो बात करते हैं टिप नंबर बन की तो वह बोडी पोच्च आप देखिए बोडी पोच्च बहुत इंपोर्टेंट करते हैं आपकी हाइट इंक्रीज करने में और भाई आपके जो ओवर ओल परसनेलिटी ओवर ओल अट्रेक्टिवनेस है न तो वह शो करता है बोडी पोच्च बहुत जादा इंपोर्टेंट अगर आप जोपके चलते हो न तो बहुत गलत है अगर आप श्रेट चलते हो बो अगर आप थोड़ा श्रेट आप ठीक करके चलोगे न तो भाई आपकी हाइट थोड़ी लंबी दिखने माली है अप अट्रेक्टिव साथ में अट्रेक्टिव भी दिखने माले हो तो यह आप इस पर वक करो आप बोडी पोच्च आप अपना थोड़ा इंप्रूफ कर सकत कुछ एक्सराइज बगएर करके तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो कुछ एक्सराइज आपको यूटूब बगएर में देखने को मिल याईगी आप सर्च कर सकते हो यावर आपको पूरे दिन इस्ट्रेट मलब जब भी आप बैठो ना तो इस्ट्रेट बैठो अगर आपकी हाइट चोटी है तो आपको बहुत ज्यादा लूज पैंट्स बगएरा नहीं पहने है अभी बॉटम के बारे में बात करते हैं तो पैंट्स बगएर आपको लूज नहीं पहने आप इसकी टाइट आपको जीन से आफे चीनो बगएरा वियर करना है उससे होता अगर आपकी जो लेगा ना वह ज्यादा देखता है तो आपकी ओवर ओल हाइट जो है इंक्रीज करने में मदद करता है मलब अब शो करने में मदद करता है अब को थोड़ा सा अगर दूशरे बंदा या बंदी देखि ए तो भाई आप थोड़ी से लंबे विखोगे पहले के मुकाबले ठीक है तो आपको टाइट जीन से या फिर चीनों या फिर आप जो भी पहनते हो ना थोड़ा हलका सा टाइट पहनना है जिससे आपकी ओवराल परसनलिटी बहुत सवर्जस लगने अब बात करते हैं थर्ड टिप की तो थर्ड पे यह अगर आप शेट्स पहनते हो या फिर टिशन तो आपको हमेशा टग अन करकर पहन अरब देखो होता है अब tea अब टाइन करके आपके लेग जो है जादा दिखने बाले है अगर अप कि लेग ज्यादा बड़े दिखेंगें जिससे आपकी हईट वढ़ी दिखने बाली है चोटी दिखने वाली हो तो यह चीज जरूर फॉलो करो भाई मैं गैरेंटी लेता हूं आप इंस्टेंटली आपकी हाइट लंबी देखेगी एंड आप अट्रेक्टिब दिखने ही बाले हो साथ में सभी टिप्स को फॉलो करो यार जो भी मैं आगे बता रहा हूं या वैने बता दी है भाई 100% गैरेंटी भाई कॉमेंट्स में आप थैंक्स लिखने बाले हो और अगर आपने अब तक हमारी चनल को सब्सक्राइब नहीं है तो भाई सब्सक्राइब करते हो यार क्या कर रहे हो अब बात करते हैं थर्ड टेप की तो थर्ड टेप है हाई शोल सूस अब देखे हो जब भी आप वियर करते हो शूस तो आप हमेजा हाई शोल वाले शूस वियर करो अब कैजूली में भी हाई शोल शूस आप वियर कर सकते हो और और फॉर्मली में थोड़े अलग टाइप की शूस आते हैं मैं आपको दिखाऊंगा भी नब बना कैजूल में आप इस के पहने हैं जो चका बूट्स कहते हैं एंड आप स्पोर्च शूज एस डाइट के पहन सकते हो फॉर्मल में आपको चका बूट्स पहनने हैं आप ओनलाइन देख सकते हो एमजोन या फ्लिपकार्ट पे आपको एजले अवलेबल देखने को मिल जाएगा अभी तो बेसिकली इसके बाद अगर आपको इसली मंगवा सकते हो एक कुछ इस टाइप के आपको देखने वाले हैं यह फॉर्मल शूज है जिनका शोल थोड़ा हाई रहता है तो यह आपको वियर करना है इससे भी आप काफी अच्छे देखने वाले हैं आपकी हाइट काफी लंबी देखने झाले है